सेल के आपस में इंटरवाइन होने के करन एक थैलेस का Inhale जर्वाइन होता है अर्थात इंटर्वाइन का मतलत कि बहुत सारे सेल गुद जाते हैं अपस में तो इसके कारण से जो ऐसो थैलस का इंटर्वाइन होता है इसका जो थैलस का रंग होता है वह नीला हड़ी काले हड़े अथवा कीले बुड़े रंग का आपको देखनी को मिलेगा थैलस का जो सेल होता है उस सेल का जो स्टर्चर होता है वह गोल अंटा का अथा तथा वरगा का ये तीनों सेंट में जैसो आपको इसके सेल दिखाई जैसो आपको देखने को मिलेंके और जिससे ये पूरा थैलस का फ़र्वेशन उपा रहता है थैलस के चारों तरफ एक मुसलिजिनियस सीथ पाया जाता है जैसे कि आप देखो यह थैलस का फिलामेंट है इसके चारों तरफ बहुत मोटे-मोटे परत पाया जाते है यह जो जो मोटा-मोटा जिसको हम लोग मुसलिजिनियस सीथ कहते है तो यह जो आपको इसमें देखने क कि इसका प्रतेख शेल होता है वह स्टॉक्टर को सो करता है तो स्टॉक्टर को सो करने का मतलब यह हुआ कि इसका जो सेल है यह जो आप देक्रम को जो सेल सब है यह जो इना फोटो-सिंथाटिक के द्वारा जो भोजन को नाता है वह अंदर से इसका सेल बहुत ही प्रिमिटिब होता है प्रॉकरियोटिक होता है इसका सैल जो होता है, प्रोकरिवर्टी का मतलब यह हो गया कि इसमें nuclear membrane योगा, वेल डिफाइव नहीं होगा, अर्थाथ इसमें nuclear membrane नहीं पाई जाता है, अर्थाथ nuclear diagnosis का इसमें आभाव रहता है, लेकिन इसका जो genetic material है और DNA के रूप में इसमें क्लोरोफिल A तता क्लोरोफिल C पाय जाता है तो chlorophyll C hypo erythrit एवाम chlorophyll C hypo siamine के कारण cytonema का जो रंग होता है वह blue green दिखाई देता है इसके cell में आपको plastic, mitochondria, dictosome तथा endoplasmic reticulum जैसे organically जो cell के अंदर पाय जाते हैं वह इसमें आपको देखने को नहीं मिलेंगे अर्थाथ इसमें इसका अभाव रहता है तो यह जो है इसका thallus structure हुआ अब हम लोग इसमें branching देखने हैं कि इसमें branching केस पकार से होता है